Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम देखेंगे Class 7th Maths की बुक का चैप्टर 2 Exercise 2.7 क्वेश्चन 2 और क्वेश्चन 3। इससे पहले हम लोग काफ़ी सारा कुछ कवर कर चुके हैं, ऑलमोस्ट हमारी पूरी बुक ही कवर हो चुकी है, सारा सिलेबस कवर है। कोई भी चीज़ आप सर्च करते हैं उसके आगे लर्नर बी लिख दीजिए, आपको सब कुछ मिल जाएगा। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो यार। क्वेश्चन नंबर 2 है, बहुत सिंपल है, क्योंकि सिंपल क्यों है, क्योंकि इससे पहले हम इस तरीके के क्वेश्चन देख चुके हैं। क्वेश्चन में हमें क्या बोला गया है, 4.8 को डिवाइड करना है 10 से, तो क्या होगा देखो 4.8 है, आपको 10 से डिवाइड करना है तो 4.8 अपॉन 10 आएगा, राइट। अब देखो क्या होता है, ऐसा होता है कि इस पॉइंट को पहले तो हम हटाएंगे और नीचे बढ़ा देंगे 0, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास आ गया 48 अपॉन 100। अब इससे पहले के क्वेश्चंस में भी हमने देखा है कि अगर नीचे दो ज़ीरो है ना तो फिर किस तरीके से सॉल्व करेंगे, पहले तो हम 48 लिख देंगे, ठीक है। दो ज़ीरो हैं तो दो नंबर के आगे क्या लगा देंगे, पॉइंट लगा देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा 0.48, ठीक है। दो ज़ीरो हैं तो दो नंबरों के आगे पॉइंट लगा देंगे और हमारा आंसर ये आ जाएगा। तो ये यहाँ से भी देख सकते हैं आप, ये हो गया। अब देखो बिल्कुल सारे क्वेश्चंस इसी तरीके से होंगे। ये है 52.5 डिवाइडेड बाई 10 है तो 10 लिख दो, पॉइंट हटा दो, नीचे क्या बढ़ेगा, ज़ीरो बढ़ेगा। अब ऐसा करो कि लिख दो, यहाँ पे लिख दो, ठीक है, क्या आ जाएगा 525। नीचे कितने ज़ीरो हैं, दो ज़ीरो हैं, तो दो नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, यहाँ से काटो, यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा 5.25। इस तरीके से हो जाता है। ये हो गया, क्योंकि सारे क्वेश्चन एक जैसे हैं इसलिए मैं बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज नहीं कर रही हूँ किसी एक क्वेश्चन पे। डिवाइड है तो डिवाइड का साइन लगा दो, डिवाइड का साइन ऐसे अपॉन कर दो और 10 लिख दो, फिर पॉइंट हटा दो तो नीचे क्या बचेगा, नीचे बचेगा, नीचे एक और ज़ीरो बढ़ जाता है, फिर ऊपर बचा है 7 और 100। अब क्योंकि दो ज़ीरो हैं तो ये जो नंबर है इसके आगे हम एक और ज़ीरो बढ़ाएंगे, और क्योंकि नंबर होता तो, तो डायरेक्ट पॉइंट लगा देते हैं और नंबर नहीं है तो हमारा हो जाएगा 0.07। तो ये ज़ीरो क्यों लगाते हैं, क्योंकि इस ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है, बट हमें खाली पॉइंट ऐसे नहीं लगाना होता है, ऐसे करके भी आप लिख सकते हैं लिखने को तो जल्दीबाजी में तो भी सही हो जाएगा, बट हमें 0.07 लिखना होता है। ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर था। ये वाला क्वेश्चन देखो, ये क्या है, 33.1 डिवाइड है तो अपॉन 10 कर दो और ये पॉइंट हटा दो यहाँ से, तो एक और ज़ीरो बढ़ जाएगा। अब हम देखो यहाँ पे कि दो ज़ीरो हैं तो दो नंबर के बीच में पॉइंट लगेगा। ये क्या है, ये 331 अपॉन हंड्रेड हो गया है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो है ना, ये दो तरीके हैं, आप इस तरीके से करना चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं और इस तरीके से तो इस तरीके से, जैसे आपकी मर्जी आप कर लो। मैं इस तरीके से बता रही हूँ। इसमें क्या करते हैं ना ये लोग, मतलब यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया है, ये पॉइंट नहीं हटाया है, हमने सिर्फ एक ज़ीरो देखा तो इस पॉइंट को सीधा यहाँ बढ़ा दिया। बट मैंने कहा पहले पॉइंट हटा के बढ़ाना सिखा दूँ आपको, फिर ही देख लो आप, ठीक है।
तो दो ज़ीरो हैं तो दो के बाद दो के जो है आगे पॉइंट लग जाएगा। तो आंसर क्या आ गया? आंसर आ गया three point three one. Next question है देखो, ये है, ठीक है। अब इसका क्या करेंगे, पॉइंट हटाएंगे ऐसे करके और नीचे क्या कर देंगे, ज़ीरो बढ़ा देंगे। तो ऐसे करके लिखेंगे टू सेवेंटी टू और टू थ्री, और नीचे तो डिवाइड में टेन था और एक हमने पॉइंट हटाया था यहाँ से, तो ज़ीरो बढ़ा देंगे, राइट। अब क्या होगा, ये तीन है, तीन ज़ीरो है ना, तो वन टू थ्री, तो कहाँ पे पॉइंट लग जाएगा, यहाँ पे तीन नंबरों के आगे पॉइंट लग जाएगा। तो twenty seven point two two three, तो क्या हो जाएगा, twenty seven point two two three, ये हमारे पास आंसर आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा आंसर, ठीक है। इस तरीके से भी आप लोग कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, देखो इसमें क्या है, ये चीज़ है ऐसे करके, तो इसको हम ऐसे लिख लेंगे अपॉन टेन, ठीक है। अब ये करो पॉइंट हटा दो, तो क्या हो जाएगा फिफ्टी सिक्स, और नीचे तो टेन तो था ही, पॉइंट हटाया तो पॉइंट के आगे दो नंबर थे तो नीचे दो ज़ीरो बढ़ जाएंगे। अब कितने ज़ीरो हो गए, one two three, three zeros हो गए, तो ये फिफ्टी सिक्स है, इसके आगे फिफ्टी सिक्स के आगे एक और ज़ीरो लगा देंगे और फिर यहाँ पे लगा देंगे पॉइंट और इसके आगे ज़ीरो, तो zero point zero five six क्या आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point zero five six. ये आ गया हमारा answer zero point zero five six. क्योंकि हमने पॉइंट हटाया था तो नीचे दो ज़ीरो पड़े थे और एक तो ऑलरेडी था, तो तीन इन नंबरों के आगे, मतलब ये तो दो ही थे तो इसके आगे ज़ीरो बढ़ाएंगे और उसके आगे पॉइंट लगा देंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन है, देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें क्या बोला गया है, देखो three point nine seven upon ten है, पॉइंट हटाओगे तो नीचे एक दो दो ज़ीरो बढ़ाने पड़ेंगे, तो क्या हो गया हमारा three ninety seven upon one thousand. अब तीन नंबर के आगे पॉइंट लगाना है तो क्या हो जाएगा थ्री नाइन सेवन और इसके आगे तीन नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा और यहाँ पे ऐसे करके ज़ीरो आ जाएगा। यही चीज़ कर रहे हैं ना, इसलिए मैं बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज करके दोबारा दोबारा नहीं बता रही हूँ क्योंकि हर बार यही चीज़ हो रही है, ठीक है। ये हो गया। अब थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन में भी बिल्कुल सेम ही चीज़ करनी है। थर्ड क्वेश्चन में देखो क्या है, फाइंड, इसमें भी यही करना है। टू पॉइंट सेवन है और अपॉन में हंड्रेड है, हंड्रेड है अपॉन में, तो पॉइंट हटाओगे नीचे बढ़ा दोगे ज़ीरो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे twenty seven upon one thousand, क्योंकि पॉइंट हटा के ज़ीरो बढ़ाए तो एक दो तीन, तीन ज़ीरो है तो तीन नंबर के आगे पॉइंट आएगा, सेवन टू और ज़ीरो आ जाएगा यहाँ पे, पॉइंट लगाओगे है ना, क्योंकि तीन थे तो एक दो तीन, तीन नंबर के आगे पॉइंट आ जाएगा, तो ये हो जाएगा zero point zero two seven. तो zero point zero two seven this is our answer. क्या है answer, zero point zero two seven.
ये देखो अब ये वाला ये हो गया हमारा, इसको क्या लिखोगे, zero point three divided by hundred, ठीक है। अब पॉइंट हटाओगे तो ज़ीरो बढ़ा दोगे तो क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा three upon one thousand, three upon one thousand हो जाएगा। अब लिखोगे थ्री, एक दो तीन, तीन ज़ीरो हैं तो इसके आगे दो ज़ीरो और लगाने पड़ेंगे क्योंकि हमें पॉइंट तीन नंबरों के आगे लगाना है, फिर एक और ये ज़ीरो तो लगा ही देते हैं हम, ज़ीरो पॉइंट डबल ज़ीरो थ्री, ये हमारा आंसर है। आया समझ? क्योंकि हमने पॉइंट हटाया था, यहाँ पे ऑलरेडी हंड्रेड था, पॉइंट हटा के हमने एक और ज़ीरो बढ़ा दिया था, तो ऊपर क्या बचा था, ऊपर तो थ्री बचा था क्योंकि ज़ीरो थ्री तो थ्री होता है, थ्री अपॉन थाउजेंड तो तीन, क्योंकि नीचे तीन ज़ीरो है तो ऊपर एक दो तीन, तीन नंबरों के आगे पॉइंट लगा देंगे। ये हो गया क्वेश्चन ज़ीरो पॉइंट सेवन एट और अपॉन में हंड्रेड है, ठीक है। तो ये पॉइंट हटाएंगे और एक दो, एक दो, ये ज़ीरो, कितने ज़ीरो हो गए, चार हो गए। और ये कितनी ऊपर डिजिट है, ये है सेवेंटी एट अपॉन एक दो तीन चार, चार ज़ीरो हो गए। तो सेवेंटी एट लिखोगे और इनके आगे दो ज़ीरो लिखोगे और फिर पॉइंट लगाओगे और फिर से एक और ज़ीरो लगा दोगे तो zero point zero zero seven eight आ जाएगा क्योंकि चार ज़ीरो थे नीचे। तो ये वाला इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब ये देखो फोर्थ, फोर्थ वाले में फोर्थ क्वेश्चन है, इसमें भी क्या करेंगे हम, देखो फोर ये है हमारा क्वेश्चन अपॉन हंड्रेड, पॉइंट हटाएंगे ज़ीरो बढ़ा देंगे, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, four three two six upon one thousand हो गया, तो तीन नंबर के आगे पॉइंट लग जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, four point three two six, क्या हो गया, फोर पॉइंट थ्री टू सिक्स, ये हमारा आंसर हो गया four point three two six, fourth वाला। फिफ्थ वाला देखो, फिफ्थ में है point six upon hundred, point हटाओगे तो नीचे ज़ीरो बढ़ जाएगा, तो क्या हो जाएगा, two thirty six upon one thousand, तीन ज़ीरो, तो तीन नंबरों के आगे पॉइंट लगेगा, तो तीन नंबरों के आगे पॉइंट लगेगा तो ऐसा ये आंसर आ जाएगा। सिंपल सा, पॉइंट हटाया था, तीन ज़ीरो आ गए थे, तीन नंबरों के आगे पॉइंट लग गया, तो ये हमारा आ गया answer zero point two three six. Fifth part. Six part देखो, सिक्स पार्ट में हमें क्या बोला गया है, ninety eight point five three upon one hundred, ninety eight upon five three, ठीक है। पॉइंट हटाएंगे यहाँ से तो क्या हो जाएगा, नाइन एट फाइव थ्री और दो ज़ीरो थे तो दो ज़ीरो की जगह और दो ज़ीरो आ जाएंगे, तो अब कितने हो गए, अब हो गए चार ज़ीरो। अब ये क्योंकि फोर डिजिट्स हैं तो चार ज़ीरो थे तो ऊपर चार डिजिट्स के आगे पॉइंट लगता, तो इन चार डिजिट्स के आगे पॉइंट लग जाएगा, तो हमारा आंसर आ जाएगा zero point nine eight five three, zero point nine eight five three, ये हमारा आंसर आ गया सिक्स्थ पार्ट का, zero point nine eight five three.
तो हमारे सारे के क्वेश्चंस हम लोगों ने देख लिए, सेकंड और थर्ड जो क्वेश्चन था वो हमने देख लिया। अब इसके बाद हमारा बस एक और वीडियो आएगा और हमारी पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी, क्वेश्चन फोर और क्वेश्चन फाइव, फिर हमारी पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी और हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो अच्छा लगा है वीडियो तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.